दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पीएफ अकाउंट में कितना परसेंटेज इंटरेस्ट हमें मिलता है और EPFO interest rate के अमाउंट कब हमारे पीएफ के अकाउंट में जमा होता है उसके बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि इंटरेस्ट रेट का जो कैलकुलेशन है ये कैसे डिसाइड होके हमारे पीएफ के अकाउंट में क्रेडिट होता है उसके बारे में भी पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ईपीएफओ की इंटरेस्ट रेट सबसे ज़्यादा है बाकी सारे दूसरे किसी भी स्कीम से, और ये ईपीएफओ एक बहुत ही जो है सेफ स्कीम है। तो मेरा पर्सनल राय अगर आप माने तो जितने ज़्यादा समय के लिए ईपीएफ में आप पैसा को होल्ड करते हैं उतना ही ज़्यादा जो है आपको फ़ायदा मिलने वाला है। तो चलिए ईपीएफओ के इंटरेस्ट को रेट को लेकर A to Z जानकारी आपके साथ डिटेल्स में इस वीडियो के माध्यम से शेयर करते हैं। तो आप भी अगर पीएफ इंटरेस्ट को लेकर पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो मेरा नाम है मिथुन और आप देख रहे हैं DIGITAL MITHUN. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए DIGITAL MITHUN चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ईपीएफ में इंटरेस्ट रेट कितना मिलता है। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ईपीएफ में इंटरेस्ट रेट का जो कैलकुलेशन है वो हर एक साल में हर एक फाइनेंशियल ईयर में किया जाता है, यानी कि इसका इंटरेस्ट रेट जो है फिक्स नहीं रहता है। तो ईपीएफ में इंटरेस्ट रेट इस फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2020 और 2021 में 8.5% है और पिछले फाइनेंशियल ईयर में यानी कि 2019 और 2020 में इसका जो रेट था 8.55% था। और ये पुराने डाटा के हिसाब से पिछले 5 सालों में सबसे लोएस्ट यानी कि कम इंटरेस्ट रेट ईपीएफ में 2020 और 2021 के फाइनेंशियल ईयर में देखने को मिल रहा है। लेकिन फिर भी आज के समय में देखा जाए तो ये इंटरेस्ट रेट बाकी सारे स्कीम से जो है सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट आपको जो है ईपीएफ में देखने को मिल रहा है। तो आप बात करते हैं कि कौन कौन सा पीएफ अकाउंट में हमें ईपीएफ से इंटरेस्ट रेट मिलेगा। तो आपको बता दूं कि ईपीएफ के इंटरेस्ट रेट सिर्फ आपको ईपीएफ अकाउंट में ही मिलेगा, ना कि ईपीएस अकाउंट में। यानी कि पेंशन के अमाउंट जो भी हमारे जमा होगा हमारे पीएफ अकाउंट में उसके ऊपर आपको किसी भी तरह का जो है इंटरेस्ट रेट देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि आपके सैलरी में से हर महीने में जो 12% डिडक्शन होता है और आपके एम्प्लॉयर की तरफ से जो 3.67% के 3.67% दोनों मिला के टोटल अमाउंट होता है 15.67% हर महीने में आपको जो डिडक्शन होता है आपके सैलरी में से वो पैसा आपके ईपीएफ अकाउंट में जमा होता है। और आपके ईपीएफ अकाउंट में जमा हुए जो राशि होगा उसके ऊपर आपको करंट फाइनेंशियल ईयर के माध्यम से देखा जाए तो 2020-2021 का जो फाइनेंशियल ईयर है इसमें आपको ईपीएफ में 8.5% का जो इंटरेस्ट रेट देखने को मिल रहा है। तो ये आपके ईपीएफ अकाउंट में जो भी पैसा जमा है उसके ऊपर आपको 8.5% का इंटरेस्ट रेट हर साल में आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि ईपीएफओ का जो इंटरेस्ट रेट है कब क्रेडिट होता है हमारे ईपीएफ अकाउंट में। तो ऐसे आप सभी को पता होगा कि फाइनेंशियल ईयर का जो मंथ एंडिंग है वो मार्च टू मार्च हो गया है। तो ईपीएफओ का जो इंटरेस्ट रेट का कैलकुलेशन है वो मार्च टू मार्च में ही किया जाएगा। तो उसका जो अमाउंट होगा वो आपको अप्रैल से मई महीने के अंदर आपके ईपीएफ अकाउंट में जो क्रेडिट हो जाएगा।
लेकिन पिछले साल के फाइनेंशियल ईयर में यानी कि 2019 और 2020 में हमें कोविड-19 के वजह से कुछ डिले हो गए, इस वजह से हमारे पुराने वाले फाइनेंशियल ईयर का जो क्रेडिट इंटरेस्ट है अभी तक हमारे जो है ईपीएफ अकाउंट में जमा नहीं हुआ है। लेकिन आने वाले समय में जल्द ही ये अमाउंट जो है आपके ईपीएफ अकाउंट में जमा हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं कि जॉब छोड़ने के बाद कब तक ये पीएफ के इंटरेस्ट रेट हमें मिलता रहेगा। तो आपके जॉब छोड़ने के बाद 36 महीने यानी कि 3 साल तक आपको EPFO में इंटरेस्ट रेट मिलता रहेगा। और उसके बाद अगर आपने नया जॉब ज्वाइन कर लिया है तो वो कंटिन्यू रहेगा, यानी कि कंटिन्यू आपको EPFO से जो इंटरेस्ट रेट आपको मिलता रहेगा, और नहीं तो उसमें इंटरेस्ट रेट क्रेडिट होना बंद हो जाएगा 3 साल के बाद। अगर आपने किसी भी कंपनी में उसके बाद काम ज्वाइन नहीं करते तो आपको 3 साल के बाद जो है कोई भी इंटरेस्ट रेट आपको ईपीएफ अकाउंट में देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए अब हम जानते हैं कि पीएफ का जो इंटरेस्ट रेट का कैलकुलेशन है उसको कैसे किया जाता है, यानी कि हम कैसे जान सकते हैं कि इस साल हमें पीएफ अकाउंट में कितना परसेंटेज इंटरेस्ट रेट हमें मिलेगा। तो आपको बता दूं कि ईपीएफ में जो इंटरेस्ट रेट का कैलकुलेशन है वो हर महीने में किया जाता है, लेकिन मंथली हमारे पीएफ के अकाउंट में उसका जो इंटरेस्ट रेट है क्रेडिट नहीं होता है, क्योंकि इसका अलग अलग कैलकुलेशन करके 12 महीने का एक साथ आपको फाइनेंशियल ईयर के एंड में आपके ईपीएफ अकाउंट में उसका जो क्रेडिट इंटरेस्ट है वो क्रेडिट कर दिया जाता है। इसको और भी डिटेल्स में समझने के लिए आपको लाइव में एक्सेल सीट के माध्यम से समझाने वाला हूँ। तो चलिए हम एक्सेल सीट के माध्यम से EPFO के जो इंटरेस्ट रेट का कैलकुलेशन है उसको समझते हैं। तो दोस्तों हमने एक्सेल सीट के ऊपर आ गए। एक्सेल सीट के ऊपर आ गए, आप देख सकते हैं कि इधर जो है हमारा बेसिक सैलरी, मान लीजिए अगर आपका बेसिक सैलरी 10,000 है उसके ऊपर से हमने इस कैलकुलेशन को बनाया है, यानी कि ये एक्सेल सीट को तैयार किया है। तो मान लीजिए अगर आपका जो बेसिक सैलरी 10,000 हर महीने का है और आपने पूरे महीने काम किया, पूरे साल, पूरे महीने में पूरे साल काम किया, तो आपको कितना रुपए जो पीएफ के अकाउंट में जमा होते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए जैसे अप्रैल महीने में हमने पूरे महीने में काम किया तो एक 10,000 हमारा जो सैलरी है उसमें से 1,200 रुपया हमारा पीएफ के अकाउंट में जमा हुआ। जैसे मैंने पहले आपको बताया कि हर महीने में हमारे जो सैलरी होते हैं उसके ऊपर जो है 12% हिस्सा जो है हमारे पीएफ के अकाउंट में जमा होता है, यानी कि 10,000 का जो अगर हमारा सैलरी बेसिक है तो हमारा 1,200 रुपया जो है पीएफ के अकाउंट में जमा हो गया। और उसके बाद जो दूसरा और एक अमाउंट होता है जिसको हम एम्प्लॉयर अमाउंट कहते हैं, यानी कि जो हमारे कंपनी, जो भी कंपनी में हम काम करते हैं उसके तरफ से 3.67%, यानी कि 3.67% हर महीने में हमारे पीएफ के अकाउंट में कंट्रीब्यूट होता है। तो टोटल मिला के हमारे जो अमाउंट कंट्रीब्यूट हो गए एक महीने में 1,200 रुपया और 367 रुपया, तो दोनों मिला के हो गए 1,567 रुपया हर महीने में हमारे पीएफ के अकाउंट में जमा हो रहा है। और हर महीने में जो भी अमाउंट हमारा जमा हो रहा है उसके ऊपर हर महीने में हमें 11 रुपया 20 पैसा जो है अमाउंट मिल रहा है। तो इधर फॉर्मूला जो है कुछ चेंज हो गया, तो इसको हम फिर से एक बार ये करेंगे।
तो आप देख सकते हैं कि इधर जो है हमें 11 रुपया 20 पैसा हर महीने में मिल रहा है, यानी कि ये जो इंटरेस्ट रेट है वो हमने 8.55% के ऊपर से जो है कैलकुलेशन किया है, क्योंकि ये जो इंटरेस्ट रेट है ये पुराने वाले फाइनेंशियल ईयर का है 2019 और 2020 का, तो उसमें 8.55% का था। तो 1567 रुपया में हमें 11 रुपया 20 पैसा हर महीने में उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट मिला है। उसके बाद नेक्स्ट महीने का भी बात करें, नेक्स्ट महीने में भी सेम हमने जो है 1200 रुपया जो है हमें मिला, यानी कि पूरे महीने हमने काम किया है। तो हमारे एम्प्लॉयर की तरफ से भी जो है 3.67% यानी कि 367 रुपया मिला है। तो उसके बाद जो हमारे पीएफ के अकाउंट में अमाउंट हो जाता है 1567 प्लस 1567, तो टोटल मिला के हो गए 3134 रुपये। 3134 रुपया के ऊपर हमें जो इंटरेस्ट रेट मिला 8.55% होता है, तो 22 रुपया 30 पैसा, यानी कि 22 रुपया 30 पैसा हमारे अकाउंट में जो है जमा मतलब क्रेडिट इंटरेस्ट मिल जाता है। तो टोटल ऐसा 12 महीने में हमने जो है टोटल पीएफ के अकाउंट में जमा हुआ है। टोटल अमाउंट होता है जो है 18,804 रुपया। तो टोटल अमाउंट हमारे एक साल में पीएफ में जमा हुआ है 18,804 रुपया। उसके बाद ये अमाउंट के ऊपर हमें जो इंटरेस्ट रेट मिलेगा, उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट अगर हम लगाए 8.55% का, तो हमें 870 रुपया 90 पैसा जो है इंटरेस्ट रेट इसके ऊपर मिलेगा। तो मान लीजिए अगर आपने एक साल काम किया और आपका बेसिक सैलरी 10,000 है और पूरे साल पूरे महीने आपने काम किया है, तो 18,804 रुपये आपके पीएफ के अकाउंट में जमा होता है। आपके और आपके एम्प्लॉयर की तरफ से दोनों अमाउंट मिला के 18,804 रुपये जमा हो जाता है। तो आपको ये अमाउंट के ऊपर आपको 870 रुपया 90 पैसा आपके पीएफ के अकाउंट में जो इंटरेस्ट रेट मिल जाते हैं एक साल में। तो आप इस तरह से आपके पीएफ का जो इंटरेस्ट रेट है कैलकुलेशन कर सकते हैं। आपके लिए शायद अलग हो सकता है। आप क्या करेंगे, मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस जो एक्सेल शीट का लिंक है इसको दे दूंगा। उधर आप नीचे जो अलग अलग आपका जो अमाउंट जमा होता है हर महीने में आपके और आपके एम्प्लॉयर की तरफ से दोनों अमाउंट इधर जो है आप ऐसे चेंज करेंगे। हर महीने में जो भी अमाउंट आपका मतलब क्रेडिट हुआ है आपके पीएफ के अकाउंट में, उस सारे अमाउंट इधर से जो है चेंज करके मतलब ये कर सकते हैं और इधर जो है कैलकुलेशन करके पता लगा सकते हैं कि आपको कितना रुपया जो है आपके पीएफ के अकाउंट में जो इंटरेस्ट रेट मिला है या फिर मिलेगा। तो आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि कैसे आप जो है चेक कर सकते हैं कि आपको कैसे कितना परसेंटेज इंटरेस्ट रेट आपके पीएफ के अकाउंट में मिलेगा या फिर मिला है। तो चलिए अब हम देखेंगे कि हमें कब कितना इंटरेस्ट रेट हमारे पीएफ के अकाउंट में मिले, उसको आप चेक करेंगे। चेक करने के लिए सबसे पहले आपके पीएफ का जो पासबुक लॉगिन पेज है, ये लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उधर आप क्लिक करके आसानी से इस वेब पेज में आ सकता है। और आप अगर मोबाइल से करना चाहते हैं तो आपको मोबाइल के जो क्रोम ब्राउज़र है उसको डेस्कटॉप मोड में एनेबल करके आसानी से पीएफ का जो पासबुक पेज है उसको जो है लॉगिन कर सकते हैं और आसानी से ट्रैक कर सकते हैं कि आपको कितना परसेंटेज इंटरेस्ट रेट मिला है या फिर मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम यूएन नंबर और पासवर्ड को डाल के सबसे पहले हमारे पीएफ के अकाउंट को जो है लॉगिन कर लेंगे।
उसके बाद हमारा जो पासवर्ड है, पासवर्ड को हम नीचे के बॉक्स में फिल कर देंगे। उसके बाद जो कैप्चा शो हो रहा है, कैप्चा को हम कैलकुलेशन कर देंगे और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो किसी कारण के वजह से इधर कुछ इनवैलिड कैप्चा बता रहे, तो फिर से हम एक बार जो है इसको लॉगिन करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो अकाउंट है पीएफ का वो लॉगिन हो गया। इधर आपका नाम, आपके यूएन नंबर और आपके पैन कार्ड के डिटेल्स आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम देखेंगे कि हमें कितना परसेंटेज इंटरेस्ट रेट कब और कैसे मिला है। तो उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आप सिलेक्ट मेंबर आईडी के जो ऑप्शन दिख रहे हैं उसके नीचे आपको एरो दिख रहा है, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उसमें क्लिक करने के बाद जो भी कंपनी में अभी आप काम कर रहे हैं, फिर काम कर चुके हैं, उस सारे कंपनी का लिस्ट आपको देखने को मिलेगा। तो फिलहाल मैं एक ही कंपनी में काम कर रहा हूँ, फिर काम कर चुका हूँ, तो मैं उस कंपनी के ऊपर सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इधर आपको सबसे पहले व्यू पासबुक के ऑप्शन पर चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले आप व्यू पासबुक ओल्ड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। व्यू पासबुक ओल्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो भी बैलेंस है, आपके ये जो है आपके बैलेंस है, ये आपका सैलरी से डिडक्ट है और ये जो बैलेंस है ये आपके जो है एम्प्लॉयर की तरफ से जमा हुआ है। तो टोटल अमाउंट जो है 41,553 रुपये और ये दोनों अमाउंट के ऊपर ही आपको जो है पीएफ के इंटरेस्ट रेट मिलता है। तो आप ये बात का ध्यान रखें, आपके जो पेंशन के अमाउंट है उसके ऊपर आपको किसी भी तरह का जो इंटरेस्ट रेट देखने को नहीं मिलेगा। ये जो पेंशन के अमाउंट है इसके ऊपर इंटरेस्ट रेट देखने को आपको नहीं मिलेगा। आपको सिर्फ आपका जो सैलरी से डिडक्ट हुआ और आपके एम्प्लॉयर की तरफ से जो भी पैसा जमा है उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि इंटरेस्ट रेट जब हमें जमा होता है कैसे पता कर सकते हैं कि जमा हुआ है या फिर नहीं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको व्यू पासबुक न्यू के जो ऑप्शन दिख रहे हैं इस पर आपको क्लिक करना होगा ईयरली। उस पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको देखने को मिलेगा सिलेक्ट फाइनेंशियल ईयर, यानी कि कौन से फाइनेंशियल ईयर का आप इंटरेस्ट रेट चेक करना चाहते हैं। तो उसके लिए हम फिलहाल सिलेक्ट करेंगे 2018 और 2019 का हम चेक करेंगे फिलहाल, तो इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम नीचे जाएंगे, नीचे आपको देखने को मिलेगा इंटरेस्ट रेट हमें मिला है या फिर नहीं। तो आप देख सकते हैं कि हमें जो है 31/3/2019 में हमें कुछ इंटरेस्ट रेट हमें मिला है। टोटल जो हमारा जो बैलेंस था उसके ऊपर हमें 1047 रुपया मिला है और हमारे जो एम्प्लॉयर की तरफ से जो पैसा जमा हुआ था यानी कि एम्प्लॉयर बैलेंस, तो उसके ऊपर हमें 320 रुपया जो है जमा हुआ था। तो दोनों मिलेकर आप देख सकते हैं कि 1367 रुपया टोटल हमारा पीएफ के अकाउंट में जो इंटरेस्ट रेट जमा हुआ था। तो आप इस तरह से अलग अलग जो फाइनेंशियल ईयर है उसको अलग अलग सिलेक्ट करके आसानी से ट्रैक कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि आपके पीएफ के अकाउंट में इंटरेस्ट रेट क्रेडिट हुआ है या फिर नहीं।
आशा करता हूँ आप समझ गए हो कि पीएफ के इंटरेस्ट रेट क्या है और कैसे काम करता है और कैसे आप ट्रैक करके पता कर सकते हैं कि आपको कितना इंटरेस्ट रेट मिलेगा या फिर मिला है। और इस वीडियो से जुड़े आपके मन में कुछ सवाल है फिर सुझाव है तो आप नीचे हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और आने वाले समय में और भी नए नए ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you. Subscribe कीजिए DIGITAL MITHUN चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।